Hello friends, welcome to my channel. स्वागत है आप सभी का इस सेशन में। और जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, इस सेशन में हम लोग कवर करेंगे जो करंट अफेयर है Eduteria का, उसका सेट नंबर टू। कुल इसमें 50 क्वेश्चन, टोटल 50 क्वेश्चन रहेंगे। इससे पहले सेट वन ऑलरेडी अपलोड कर दिया गया है चैनल पे, तो आप उसको अगर नहीं देखे हैं तो जाकर देख लीजिए। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। और इस सेशन में हम लोग पहला क्वेश्चन देखेंगे जिसमें पूछा गया है, which state recently become the first state in the country to develop a migration tracking system app. तो ये किसके द्वारा किया गया है? तो ये महाराष्ट्र के द्वारा किया गया, ध्यान रखिएगा। चलिए इसको जूम कर देता हूँ, अब आप लोग को अच्छे से दिख, दिख रहा होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, Who has become the first airline company to land an aircraft using the indigenous navigation system Gagan? ध्यान रखिएगा, तो इसका सही जवाब हो जाएगा इंडिगो। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, recently which state government has approved the first of its kind gene bank project? तो ये किसके द्वारा अप्रूव किया गया है? तो ध्यान रखिए ये महाराष्ट्र गवर्नमेंट के द्वारा किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently who has become the first black woman to join the crew of the International Space Station? तो इसका सही जवाब होगा आपका जेसिका वाटकिंस। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which infrastructure project was awarded the Indian Building Congress best infrastructure project award on 28 April 2022 in New Delhi? तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका अटल टनल। ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अटल टनल को best, best infrastructure project award मिला है, बस आपको ये भी ध्यान रखिएगा तो आपको आ, ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, where has the country first crypto currency based cafe open? Cafe open किया गया है जो किस पे आधारित है? क्रिप्टो करेंसी पे। तो ध्यान रखिएगा, इसका सही जवाब हो जाएगा आपका भोपाल में। भोपाल कहाँ है? तो ध्यान रखिएगा एमपी की राजधानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is correctly match in the recent appointment? Correctly match आपको पूछ रहा है, तो देखिए Manik Saha the new chief minister of Tripura, ध्यान रखिएगा इंपॉर्टेंट है तो ये करेक्ट है। Rajiv Kumar twenty fifth chief election commissioner of India, ये भी इंपॉर्टेंट है और ये भी करेक्ट है, ध्यान रखिएगा। और ये है Marcos junior new president of Philippines. कौन बने हैं फिलीपींस के नए राष्ट्रपति?
मार्कोस जूनियर, तो ये भी करेक्ट है। तो यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है करेक्टली मैच, तो all of the above answer हो जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका question number 8, where is the world longest glass bridge, जो कितने मीटर का है? 632 मीटर का। कहाँ बना है ये? तो ध्यान रखिएगा ये बना है वियतनाम में। क्वेश्चन नंबर आइए आप देख लेते हैं 9। तो 9 में पूछा गया आपसे which statement is truly regarding Khelo India university game के बारे में स्टेटमेंट दिया गया और बताना है आपको 1 2 3 में कितने स्टेटमेंट करेक्ट हैं। तो चलिए एक एक करके देख लेते हैं। तो पहला स्टेटमेंट है the tournament was held from 24 April to 3 May. कब हुआ? 24 अप्रैल से 3 मई के बीच में। कहाँ? बेंगलुरु में। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट स्टेटमेंट है इसमें जैन यूनिवर्सिटी टॉप। कौन सा यूनिवर्सिटी के टॉप किया गया? जैन यूनिवर्सिटी। तो ये आ, कितने मेडल के साथ? 20 गोल्ड मेडल। तो ये भी करेक्ट है और ये भी करेक्ट था। और नेक्स्ट स्टेटमेंट आपका Lovely Professional University is at the second position. पहले नंबर पे कौन रहा? तो ध्यान रखिएगा जैन यूनिवर्सिटी। और दूसरे नंबर पे कौन रहा? तो एलपीयू यानी कि लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी। तो यहाँ पे all three statement are correct, answer D हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका the country first greenfield grain based ethanol plant has been launched in which district of Bihar. काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आने वाले सभी एग्जाम के लिए, क्योंकि ये कंट्री का, अ, country first greenfield grain based ethanol plant है। और तो इसका सही जवाब हो जाएगा पूर्णिया। और जो भी बिहार, अ, का एग्जाम देने वाले हैं उनके लिए ये काफी इंपॉर्टेंट है ये प्रश्न, ध्यान रखिएगा इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका where was the twelfth ministerial conference of WTO held recently. तो इसका आयोजन कहाँ हुआ? ध्यान रखिएगा इसका आयोजन जिनेवा स्विट्जरलैंड में हुआ। नेक्स्ट है आपका which one of the, uh, which one is match among the recently launched scheme. तो आइए देख लेते हैं कौन सा स्कीम। uh, तो चीफ मिनिस्टर मितान योजना कौन सा स्टेट के द्वारा लॉन्च किया गया? तो छत्तीसगढ़ सही है। ई अधिगम स्कीम ये लॉन्च किया गया हरियाणा के द्वारा, ये भी सही है। फिर लाडली लक्ष्मी योजना 2.0 या 2.0 जो बोलिए, ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया? मध्य प्रदेश, ये भी करेक्ट है। नेक्स्ट है आपका चारा विजय योजना, ये किसके द्वारा? हरियाणा के द्वारा। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा E all of the above. Next है आपका question, recently who become the first Indian weight lifter to win gold medal at the IWF junior world championship 2022 held in हेराक्लियोन ग्रीस में हुआ है। तो इसका सही जवाब जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका हर्षदा शरद गरुड़। नेक्स्ट है आपका which one of the following is correctly matched with respect to recently published book and author. तो देखिए कौन कौन सा सही है बुक और उनके ऑथर दिया गया है, आपको बताना है इनमें से कौन कौन सा सही है। तो इसका सही जवाब आइए देख लेते हैं। राकेश मारिया के द्वारा लिखा गया let me say it now, सही है। Rasheed Kidwai leaders politicians and citizens, ये भी सही है। और लास्ट वन है Prakash Singh the struggle for police reform in India, ये भी। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा आपका ऑल ऑफ the above. तो ये तीनों बुक ध्यान में रखिएगा, मुझे ऐसा लग रहा है ये काफी इंपॉर्टेंट है आगामी जितने भी एग्जाम होने वाले हैं, तो आप इसको एक बार फिर से देख लीजिएगा, या आप, आप चाहे तो अपना नोटबुक में इसको नोट डाउन कर सकते हैं। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 15 देखते हैं। 15 में फिर से आपका, अ, स्टेटमेंट दिया गया है और कौन सा ट्रू है बताना है regarding, uh, world press freedom index 2022 के बारे में। तो आइए एक एक स्टेटमेंट देख लेते हैं। This index is released by reporters without borders organisation, बिल्कुल सही है। दूसरा स्टेटमेंट है Norway, Denmark and Sweden are rank 1 2 3, ये भी सही है। और लास्ट है इंडिया का रैंक कितना है, तो वन, अ, फोर्टी सेकेंड रैंक है इंडिया का आउट ऑफ 150, अ, कंट्री में। तो ये भी स्टेटमेंट सही है, तो आपको सही हो जाएगा all three statement 1 2 and 3 are correct. Next question है आपका where was the Quad leader summit 2022 organised recently. तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका टोक्यो में। नेक्स्ट है आपका in the name of which player the Haryana government has announced the built to stadium in Panipat. तो देखिए ये तो काफी पॉपुलर क्वेश्चन हो गया है, तो ऑब्वियस सी बात है नीरज चोपड़ा इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका after the climbing mount, uh, Kanchenjunga who has become the first Indian woman to scale 5, ध्यान रखिएगा कितना, 5 peaks who height are above 8000 metre. कहने का मतलब कि 8000 से ज्यादा, अ, जो पीक है उसको 5 पीक्स मतलब 5 ऐसे पीक हैं जिनका हाइट 8000 से ज्यादा है, उन पे वो फतह कर चुकी हैं। तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका प्रियंका मोहिते, ध्यान रखिएगा। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए प्रियंका मो-, अ, मोहिते कौन से स्टेट से आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका which state S T S C development department has announced to set up India's first tribal health observatory.
tri hub? तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका उड़ीसा। नेक्स्ट प्रश्न देख लीजिए। Which country has, uh, sorry, which country was given the status of the country of honor in the 75th edition of Cannes Film Festival 2022? तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका इंडिया। इंडिया को क्या मिला कान फिल्म, फिल्म फेस्टिवल में? तो कंट्री ऑफ ऑनर का अवार्ड मिला, स्टेटस दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, who has been awarded the World Food Prize 2022 by the World Food Prize Foundation? तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका डॉक्टर सिंथिया रोजेनवेग। ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। वर्ल्ड फूड प्राइज किसको मिला? तो इसका सही जवाब ये हो जाएगा। नेक्स्ट है, where has India's first flow chemistry technology hub FCT hub been opened? कहाँ खोला गया है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका हैदराबाद, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, इन विच स्टेट और UT is the Samba district situated which covers 100% of household under Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana, यानी कि उसका शॉर्ट फॉर्म में उस योजना का नाम है सेहत। तो ध्यान रखिएगा कौन सा डिस्ट्रिक्ट कवर कर लिया गया है 100%, तो इसका सही जवाब जो है वो होगा आपका जम्मू कश्मीर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपका 24। इसमें भी देखिए स्टेटमेंट दिया गया है और आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट और ये किसके रिगार्डिंग है, तो रिगार्डिंग है twenty fourth Deaflympics held in Caxias do Sul Brazil. ध्यान रखिएगा ये नाम थोड़ा अजीब है तो आप ब्राजील में याद रखिएगा क्या हुआ है ट्वेंटी फोर्थ डिफलिम्पिक्स। तो इसका देखिए पहला स्टेटमेंट है आपका, India won 17 medals including 8 gold, 1 silver and 8 bronze. तो सही है, ध्यान रखिएगा। और स्टेटमेंट जो डेटा दिया गया उसको भी आप ध्यान रखिएगा, एग्जाम में वो आपको उस तरह से भी प्रश्न पूछा गया है, तो ध्यान रखिएगा 8 गोल्ड 1 सिल्वर और 8 ब्रॉन्ज, यानी कि 8 प्लस 1 प्लस 8, यानी कि 8 इधर 8 इधर, ऐसे कुछ उस तरह से आप याद कर लीजिए, टोटल 17 मेडल, तो ये सही है। फिर Haryana Diksha Dangar won the gold medal और Sumit Dahiya won the gold medal in wrestling and Dhanush Srikanth is in shooting gold में। तो ये सारे स्टेटमेंट सही है, तो आंसर हो जाएगा all three statement are correct. Next question आपका, Prime Minister Narendra Modi participated in the second India Nordic Summit 2022, where was the summit held? तो ध्यान रखिएगा कि इंडियाज नॉर्डिक समिट 2022 कहाँ आयोजन किया गया इसका, तो इसका आयोजन किया गया स्टॉकहोम स्वीडन में। ध्यान रखिएगा Nordic summit Sweden, Nordic summit Sweden, काफी इंपॉर्टेंट है, इस पर ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which Indian journalist including the late photographer Danish Siddiqui were awarded the Pulitzer Prize 2022? तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका यहाँ पे ऑल ऑफ द अबव, मतलब दानिश सिद्दीकी के साथ साथ किनको दिया गया? सना इरशद मातो, अदनान अबीदी, अमित दाबे, इनको सभी को क्या मिला? पुलित्जर प्राइज मिला, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है question number 27, which of the following has become the first Indian company to achieve 100 billion annual income? तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका रिलायंस इंडस्ट्री। ध्यान रखिएगा कहीं कहीं आर आई एल लिखा रहेगा तो इसी को बोलते हैं Reliance Industries Limited. Next question है आपका, which union minister inaugurated the country's first Amrit sorry Amrit Sarovar at Patwai Rampur Uttar Pradesh in May 2022? तो इसका सही जवाब हो जाएगा मुख्तार अब्बास नकवी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently who has been awarded the template Templeton Prize Prize by the by the Templeton Foundation Foundation जवाब हो जाएगा जवाब हो जाएगा Frank Frank Wilczek. Next है, in which city India's first EV charging station to run on biogas been inaugurated? तो इसका सही जवाब होगा मुंबई। नेक्स्ट क्वेश्चन है 31, which of the following is correctly match? तो चलिए देख लेते हैं कौन करेक्टली मैच है। तो Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan president of UAE सही है। पंडित शिव कुमार शर्मा संतूर प्लेयर ये भी सही है। Tony Brooks formula one driver, तो all of the above are correctly match है यहाँ पे। नेक्स्ट है आपका, which team recently won the Spanish football league La Liga 2022? La Liga का टाइटल किसके द्वारा जीता गया? ध्यान रखिएगा ला लीगा का title Real Madrid, La Liga Real Madrid, La Liga Real Madrid, इस तरह से याद कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 33। तो चलिए 33 में देख लेते हैं, which ministry of the government of India has launch the world largest film restoration project? तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका ministry of information and broadcasting. Next question है, which one of the following which of the following company will develop and build India's first hydrogen fueled based indigenous electric ship? ध्यान रखिएगा हाइड्रोजन बेस्ड है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका Cochin shipyard limited. Next question है, which country has name the cyclone that hit the Bay of Bengal in May 2022 Asani? Asani किसके द्वारा नामकरण किया गया था? तो इसका सही जवाब होगा श्रीलंका, ध्यान रखिएगा, जो कि अभी खुद मुश्किल में है बहुत, तो इस तरह से याद रखिएगा आसानी आसानी आसानी, जो श्रीलंका अभी खुद मुश्किल में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, in which city of India Pfizer company has establish Asia first global drug development centre. तो कहाँ स्टैब्लिश किया गया? तो इसका सही जवाब होगा आपका चेन्नई में। क्या किया गया? फाइजर कंपनी के द्वारा Asia first global drug development centre स्थापित किया गया। नेक्स्ट है Mangar village located in which state has be has come the first village of village of honey in India. मतलब ये विलेज जो है वो इंडिया का पहला विलेज ऑफ हनी बना है। तो इसका सही जवाब जो हो जाएगा वो आपका हो जाएगा महाराष्ट्र। मतलब कहने के बाद मांगर विलेज कहाँ है? महाराष्ट्र में है, जो कि इंडिया का पहला विलेज ऑफ हनी बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been comfort conferred with the prestigious royal gold medal 2022 by the Royal Institute of the British Architects in the field of architecture. तो ये पहले भी काफी अवार्ड मिल चुका है इनको। सही जवाब होगा आपका बालकृष्ण विठल दास दोषी। तो देखिए आर्किटेक्चर से अगर आपको याद है तो ठीक है, अगर इससे जुड़ी हुई किसी की बात आए तो इनका नाम याद रखिएगा, काफी फेमस है ये। नेक्स्ट है आपका question number 39, which medal has been awarded to Indian Army Chief General Manoj Pande. ध्यान रखिएगा Manoj Pande by the President of Ramnath Kovind. तो क्या मिला है रामनाथ कोविंद द्वारा मनोज पांडे को, जो कि चीफ जनरल है आर्मी के, इनको मिला है परम विशिष्ट सेवा मेडल, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been awarded the special Bangla Academy award. तो ये किनको मिला है? तो ये मिला है आपको ममता बनर्जी को, ध्यान रखिएगा, special Bangla Academy award. Next question है, a 5000 year old jewellery factory has been discovered during the excavation by the Archaeological Survey of India ASI. तो ये इसका सही जवाब होगा आपका राखी गढ़ी में किया गया है। क्या मिला है? तो ध्यान रखिएगा 5000 ईयर ओल्ड ज्वेलरी फैक्ट्री कहाँ से? तो राखी गढ़ी से। बस आपको इतना ही याद रखना है। नेक्स्ट है, which company has become the world most valuable company in May 2022 leaving behind the Apple. तो इसका सही जवाब हो जाएगा सऊदी अरामको। सऊदी अरामको जो है एप्पल को पछाड़ कर वर्ल्ड मोस्ट वैल्यूएबल कंपनी बन गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आपका 43, आइए देखते हैं 43 में क्या है। Which country won the title of Thomas Cup. VVI कर लीजिए इसको, काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। थॉमस कप किस कंट्री के द्वारा जीता गया, जो कि बैंकॉक में हुआ मई 2022 में। For the first time the defeating Indonesia.
three zero in the final. तो इसका सही जवाब होगा आइडिया, हाँ सॉरी इंडिया। तो देखिए सिंपल सा है, थॉमस कप, थॉमस कप पहली बार इंडिया के द्वारा जीता गया और किसे हराकर जीता गया? तो इंडोनेशिया को हराकर थ्री जीरो से। बस इतना ही याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है ये प्रश्न। Which player has topped the list of world high, highest paid player released by Forbes in May 2022? तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका Lionel Messi. Lionel Messi highest paid player है। नेक्स्ट है, which country has been elected as the new president of Association of Asian Election Authorities for the year 2022 to 24? तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका इंडिया। नेक्स्ट है question number 46, which state has become the first to notify the restoration of old pension scheme? मतलब कि ओल्ड पेंशन स्कीम फिर से लागू किस राज्य के द्वारा किया गया? पहला राज्य कौन सा है? तो ध्यान रखिएगा ये इसका सही जवाब होगा छत्तीसगढ़ में। कहने का मतलब जो पहले old pension scheme, old age pension scheme था, उसके जगह पे एनपीएस आया, तो अभी वापस से उसको रिस्टोर, जो पुराना वाला ओपीएस था उसको रिस्टोर किया गया है। तो कौन सा स्टेट सबसे पहले किया? तो ध्यान रखिएगा छत्तीसगढ़, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, which sport has been remove from the Commonwealth Games 2026 as per the recent announcement? कौन सा गेम कॉमनवेल्थ जो अभी चल रहा है उससे हटा दिया गया है? तो ध्यान रखिएगा उससे हटाया गया है, आ, इसका आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, Narsingh Pettai Nadaswaram, the famous musical instrument of which of the following state has been given GI tag? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा तमिलनाडु। नेक्स्ट है, which team has won the title of Indian Super League trophy for the first time? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हैदराबाद एफसी। नेक्स्ट है, where was the World Para Athletics Grand Prix 2022 held in which India got 8 position? तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका बी, यानी कि दुबई यूएई। तो यहाँ पे देखिए ये सेट नंबर 2 कंप्लीट हुआ। कुल इसमें आपके कितना सेट अप्रॉक्स आई थिंक हाँ 15 सेट दिया गया है। तो ये 2 है, बहुत जल्द आपको, अ, सेट आगे का सेट मिल जाएगा। अब और ये बहुत अच्छा ही बुक है। आप, अ, अभी, अ, जैसे बीपीएससी का रिजल्ट दिया गया 66 का, तो उसमें बहुत सारे जो टॉप 10 में हैं उनसे पूछिएगा कि करंट अफेयर्स कहाँ से पढ़ना है, तो उन्होंने ही बताया है कि एडुटेरिया, ऐसे तो और भी है, Eduteria, one of the most important है। और साथ में अगर मेरा खुद का पूछिएगा तो एडुटेरिया के साथ साथ पीडी बहुत अच्छी बुक है, और फिर और भी है, बट आप इसको एक साथ अगर करना है कवर तो आप इसको कर सकते हैं। आगामी सिक्सटी सेवन BPSC को ध्यान में रखते हुए या अन्य एग्जाम आपको जो भी देना है उससे जुड़े हुए जितने भी जहाँ पे Current Affairs का पोर्शन है वो आपका इससे बिल्कुल कवर हो जाएगा। बहुत ही अच्छे से दिया। तो इससे पहले देखिए दो वीडियो आपका दे, दे दिया गया है। एक फटाफट हंड्रेड डॉट कॉम का, उसमें कुल हंड्रेड क्वेश्चन है, वन लाइनर टाइप का है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो मोस्ट मतलब कि सारा इतने बुक का एक चाहिए कि निचोड़ है सौ क्वेश्चन का, जिससे आपका आगामी एग्जाम में श्योर शॉर्ट क्वेश्चन वहाँ से आने वाले हैं। तो वो हो गया और set number one already upload कर दिया गया है और ये सेट नंबर टू है। अब बहुत जल्द आपको और भी सेट अपलोड कर दिए जाएंगे। तो चलिए ये सेशन यहीं पे एंड करता हूँ। आप सभी सेशन जुड़े, आप सभी का धन्यवाद। चलिए।